उत्तराखंड के रुड़की सिविल लाइन कोतवाली क्षेत्र में हथियारबंद बदमाशों ने दिनदहाड़े लूट की घटना को अंजाम दे दिया। बदमाशों द्वारा एक बुलेट शोरूम के कर्मचारी से करीब साढ़े तीन लाख रुपए की लूट की गई। मौके पर पहुंचे पुलिस अधिकारियों ने पीड़ित से पूछताछ के बाद शहर में चेकिंग अभियान चलाया। वहीं सी सी टी वी फुटेज भी खंगाले जा रहे हैं। घटना के अनुसार रुड़की के मलकपुर चुंगी स्थित बुलेट शोरूम का कर्मचारी अनस शाम करीब साढ़े तीन बजे साढ़े तीन लाख रुपए की रकम जादूगर रोड स्थित एस बी आई बैंक में जमा कराने जा रहा था। तभी पीछे से आए नकाबपोश दो बाइक सवारों ने अनस को पिस्टल दिखाकर पैसे लूट लिए और धमकी देते हुए मौके से फरार हो गए। घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची सिविल लाइन कोतवाली पुलिस ने पीड़ित से पूछताछ के बाद शहर में चेकिंग अभियान चलाया और आसपास के सी सी टी वी फुटेज भी खंगाले। वहीं एस पी देहात मणिकांत मिश्रा और सी ओ रुड़की एस के सिंह ने भी मौका वारदात पर जाकर घटना की जानकारी ली। शहर में दिनदहाड़े हुई लूट के बाद पुलिस अधिकारियों का कहना है कि घटना का जल्दी खुलासा कर दिया जाएगा। CRIME STORY के लिए उत्तराखंड के रुड़की से अली जैदी की रिपोर्ट।
की घटना हुई है जिसमें जो भी लोग शामिल हो सकते हैं उनकी चेकिंग कराई जा रही है, बॉर्डर के एरियाज में भी और सिटी के अंदर भी अलग अलग स्थानों पर। साथ ही जो उसका हुलिया बताया गया है, जो वाहन बताया गया है, उसके बारे में सबको सूचित कर दिया गया है ताकि जितने भी सी पी यू टीमें हैं और ट्रैफिक है, सिविल पुलिस है, ये सभी अपने अपने स्तर से संदिग्धों की तलाश करेंगे। अभी वादी के द्वारा लगभग साढ़े तीन लाख रुपए की रकम बताई जा रही है, लेकिन उसकी भी पुष्टि की जानी है और सभी संभावित पहलुओं से घटना के अनावरण हेतु प्रयास किया जाना है।